Hello friends, welcome back to my channel. आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं, इस नोटिफिकेशन में हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे, राइट। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ऑन टाइम गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पे पर डे वन या टू गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन अपलोड कर ही देता हूँ, तो इससे आपको अच्छी खासी बेनिफिट्स मिलने वाली है, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को। आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है आपका west Bengal police recruitment board में आई हुई, राइट। और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे, अलग-अलग प्रोफाइल होंगी इसमें। तो सबसे पहले हम लोग सैलरी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे सैलरी आपका जो सभी प्रोफाइल के लिए यहाँ पे जो है thirty two thousand one hundred से eighty two thousand nine hundred तक की सैलरी होगी। और इसमें जो है यहाँ पे आपका जो है sub inspector of Kolkata police में जो है यहाँ पे 181 वैकेंसीज हैं। और यहाँ पे आपका जो है सब इंस्पेक्टरीज ऑफ कलकत्ता पुलिस में जो है यहाँ पे 27 वैकेंसीज हैं। और सर्जेंट इन कोलकाता पुलिस में आपका 122 वैकेंसीज हैं, राइट। टोटल आपका जो है 330 वैकेंसीज हैं इसमें। और यहाँ पे हम लोग एज देख लेंगे, तो एज आपका जो है यहाँ पे 20 से 27 ईयर के बीच होगा इस डेट तक, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और जो स्टूडेंट, अ, वेस्ट बंगाल से हैं और एस सी एस टी में आते हैं उसके लिए 5 ईयर का छूट होगा, और जो ओ बी सी में आते हैं उसके लिए 3 ईयर का छूट होगा एज में, राइट। और तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बैचलर डिग्री वाले स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकता है। और इसमें जो है यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो है the applicant must be able to speak, read and write. तो आपको जो है पढ़ने, लिखने और बोलने जो है आपको आना चाहिए बंगाली लैंग्वेज, राइट, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे हम लोग फिजिकल देख लेंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका जो है sub inspector of police, right. इसमें जो है यहाँ पे जो स्टूडेंट, अ, गोरखा, राजवंशी, अ, इस, अ, एसटी में आते हैं, राइट, तो उसके लिए जो है उसको छोड़ के, राइट, अदरवाइज जितने भी कैटेगरी हैं सभी के लिए यहाँ पे 167 सेंटीमीटर हाइट होगा और चेस्ट आपका जो है 79 सेंटीमीटर होगा और एक्सपेंशन के बाद जो है 5 सेंटीमीटर इंक्रीज करना चाहिए, राइट। और इसमें जो है हाइट, आपका जो है वेट इसमें जो है 56 केजी होना चाहिए। और जो स्टूडेंट, अ, गोरखा, अ, राजवंशी एसटी में आते हैं उसके लिए जो है यहाँ पे 160 सेंटीमीटर हाइट होगा और आपका जो है चेस्ट यहाँ पे जो है आप यहाँ पे दे सकते हो, अ, 76 सेंटीमीटर विदाउट एक्सपेंशन और एक्सपेंशन के बाद 5 सेंटीमीटर इंक्रीज होना चाहिए, राइट। और वेट आपका 52 केजी होना चाहिए। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे आपका जो है candidate of all categories, right, जो इस कैटेगरी में आते हैं गोरखास, राजवंशी, एसटी कैटेगरी में आते हैं, उसके लिए यहाँ पे जो है ये वैकेंसी आपका जो है सब इंस्पेक्टरीज ऑफ पुलिस के लिए है। तो इसमें जो है इसमें ओनली फीमेल कैंडिडेट ही फिल कर सकते हैं, राइट। और यहाँ पे जो है इसमें 160 सेंटीमीटर आपका हाइट होगा और यहाँ पे आपका जो है वेट 48 केजी होना चाहिए मिनिमम। और यहाँ पे जो स्टूडेंट गोरखास, राजवंशी, एसटी में आते हैं उसके लिए यहाँ पे जो है 155 सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए मिनिमम और यहाँ पे वेट आपका 45 केजी होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे सर्जेंट इन कोलकाता पुलिस में देखें तो इसमें जो है जो स्टूडेंट गोरखास, राजवंशी, एसटी में आते हैं आ, उसको छोड़ के अदरवाइज जितने भी कैटेगरी हैं सभी के लिए यहाँ पे जो है 173 सेंटीमीटर आपका जो है मिनिमम हाइट होना चाहिए। और यहाँ पे इसमें जो है आपका चेस्ट जो है 86 सेंटीमीटर और एक्सपेंशन के बाद आपका 5 सेंटीमीटर इंक्रीज होना चाहिए और वेट इसमें जो है 60 केजी होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे जो स्टूडेंट गोरखास, राजवंशीज और एसटी में आते हैं, राइट, इसके लिए यहाँ पे जो है 163 सेंटीमीटर आपका जो है हाइट होना चाहिए और यहाँ पे चेस्ट आपका 81 सेंटीमीटर होना चाहिए और एक्सपेंशन के बाद 5 सेंटीमीटर इंक्रीज होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे आपका जो है वेट हो जाएगा 54 केजी। और यहाँ पे अब हम लोग देख लेंगे इसमें जो है यहाँ पे आपका जो है फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट देख ले देख लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे आपका जो है सब इंस्पेक्टर के लिए and sergeant in Kolkata police के लिए इसमें जो है 800 आपको रन करने होंगे तीन मिनट के अंदर। और यहाँ पे जो है सब इंस्पेक्टर्स के लिए देखें तो इसमें जो है आपका 400 मीटर रन करने होंगे दो मिनट में, राइट। और यहाँ पे जो है फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट जो है एलिजिबल नहीं है इस को फॉर्म फिल करने के लिए इस वैकेंसी को। और यहाँ पे जो है सिलेक्शन मेथड देखें तो इसमें आपका प्री एग्जामिनेशन और आपका physical measurement test, physical efficiency test के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग प्री एग्जामिनेशन देखें तो ये आपका जो है 200 नंबर का एग्जाम होगा, राइट। और जिसमें आपका जो है यहाँ पे general studies, logical and analytical reasoning and arithmetic, right, इससे आपका क्वेश्चन आएगा। और यहाँ पे जनरल स्टडीज से आपका जो हंड्रेड नंबर का होगा और 50 क्वेश्चन आएगा। आपका लोकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग में आपका जो है 50 नंबर का एग्जाम होगा और 25 क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पे अर्थमेटिक में आपका जो है 25 क्वेश्चन और आपका जो है 50 नंबर का एग्जाम होगा। टोटल इसमें फर्स्ट पेपर आपका जो है 90 मिनट का होने वाला है, डेढ़ घंटे का, राइट। और यहाँ पे जो है और हम लोग देख लेंगे, और ये फर्स्ट पेपर आपका जो है दो लैंग्वेज में आएगा, इंग्लिश एंड बंगाली में। और यहाँ पे सेकंड पेपर आप सेकंड आपका जो है यहाँ पे फिजिकल फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा एंड फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, राइट। और लास्ट फाइनल टेस्ट आपका जो है यहाँ पे फाइनल कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा जो 200 नंबर का एग्जाम होगा। फर्स्ट पेपर आपका जो है यहाँ पे हंड्रेड नंबर का होगा, फिफ्टी क्वेश्चन आपका जो है जनरल स्टडी से आएगा, फिफ्टी नंबर का आपका जो है जनरल स्टडीज से आएगा और ट्वेंटी फाइव नंबर आपका जो है यहाँ पे logical and analytical reasoning and twenty five number आपका जो है यहाँ पे अर्थमेटिक्स से आएगा और ये दो घंटे का एग्जाम होगा, राइट। और सेकेंड पेपर आपका जो है यहाँ पे इंग्लिश का होगा जो फिफ्टी नंबर का होगा और एक घंटे का एग्जाम होगा। और यहाँ पे थर्ड पेपर आपका बंगाली, हिंदी, उर्दू, नेपाली, राइट, ये फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी नंबर का होगा और एक घंटे का ये एग्जाम होगा, लास्ट पेपर होगा। और, और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इसमें जो है आ, यहाँ पे आप जो है नाइनटीन जुलाई से आप नाइनटीन अगस्त तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी हम लोग देख लेंगे। आपका जो है यहाँ पे जो स्टूडेंट एस सी एस टी में आते हैं उसको छोड़ के अदरवाइज जितने भी कैटेगरी हैं सभी के लिए यहाँ पे टोटल आपका टू हंड्रेड सेवेंटी आपको एप्लीकेशन चार्ज लगेंगे। और जो स्टूडेंट एस सी एस टी में आते हैं और बंगाल, बंगाल के जो है प्रॉपर स्टूडेंट है, राइट, तो उसके लिए only twenty rupees application charge होगा। और, और यहाँ पे जो है फॉर्म फिल करने के लिए आपको यहाँ पे दो दो वेबसाइट दिया हुआ है, इस वेबसाइट पे जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे जो है पेमेंट आप debit card, credit card, net banking से कर सकते हो, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है, राइट। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। तो thank you for watching this video.